राम राम दोस्तों। दोस्तों मार्केट में आज आपको शार्प सेलिंग देखने को मिली, बहुत सारे सेटअप भी बने। मार्केट ने प्रीवियस डे हाई का ब्रेकडाउन दिया, फिर आप देखेंगे प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकडाउन दिया। ये जो ट्रेंड लाइन है मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया। यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था, मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया। यानी कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मार्केट ने आपको बना के दिया। फिर फिबोनाची के इस लेवल का भी ब्रेकडाउन दिया, फिर फिबोनाची के इस लेवल का भी ब्रेकडाउन दिया। अपॉर्चुनिटी बहुत सारी बनी है, लॉजिक का हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। ध्यान से अगर आप देखेंगे, हम काफी दिनों से एक डिस्कशन कर रहे थे कि यहाँ पे एक नेगेटिव साइन बना हुआ है मार्केट में bank nifty के चार्ट पे, और मैंने आपसे पूछा भी था कि कौन सा कैंडलस्टिक पैटर्न बना हुआ है, आप सभी ने जवाब भी दिया था। लेकिन आज भी एक नेगेटिव सिनेरियो हमें नजर आया। ध्यान से अगर आप देखेंगे, पहले वाली ग्रीन कैंडल को देखो और इस वाली रेड कैंडल को देखो, पूरी तरीके से प्रीवियस कैंडल को इंगल्फ किया गया है, यानी कि ये भी एक नेगेटिव सिनेरियो हमें नजर आ रहा है। पर लेकिन हमने एक डिस्कशन और किया था, हमने डिस्कशन ये किया था कि अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट इस एरिया में बन सकता है। क्यों डिस्कशन हमने किया था? क्योंकि मार्केट ने वापस आते समय जब मार्केट ने यहां से ब्रेकआउट देके चल रहा था, यहां पे एक रेजिस्टेंस के रूप में काम किया था, और हम सभी जानते हैं रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिलता है तो उसकी सपोर्ट की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि पहला सपोर्ट हमारा यही था। और कल भी हमने डिस्कशन किया था, अगर आप कल वाली वीडियो जाके देखेंगे आपको पता लगेगा कि 52,000 का डिस्कशन हमने किया था कि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे मार्केट यहीं पे सपोर्ट लेके बाउंस करता हुआ आपको दिखाई दिया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि अगर मार्केट में देखो एक नेगेटिव साइन तो टॉप पे बना हुआ था, एक नेगेटिव साइन हमें अभी दिखाई दिया, तो क्या यहां से मार्केट में क्रैश आएगा या फिर नेगेटिव मोमेंटम की शुरुआत होगी या फिर कुछ प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिलेगी? क्योंकि हमारा सिंपल सा एक प्राइस एक्शन भी बनता हुआ चल रहा था, हमने इसका भी डिस्कशन किया था कि मार्केट इस तरीके से आपके लिए एक प्राइस एक्शन बनाता हुआ चला रहा था, यानी कि मार्केट ने हायर हाई बनाया। ध्यान से अगर आप नोटिस करेंगे हायर लोज बनाता हुआ मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर रहा था, तो यहां पे भी मार्केट हायर हाई बना चुका है। और अब सवाल ये था कि हायर लो हमारे लिए कहां बनेगा, और मैंने दो सिचुएशन का डिस्कशन किया था कि आपके लिए हायर लो की दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है जहां पे आपको नया हायर लो देखने को मिल सकता है। पहली पॉसिबिलिटीज का डिस्कशन करें तो यहां पे एक ट्रेंड लाइन थी। पहला डिस्कशन हमारा ये हुआ था कि एक ये छोटी सी ट्रेंड लाइन मार्केट ने जब इस क्रैश के बाद मार्केट ने ऊपर की तरफ मार्केट में खिंचाव चल रहा था, मार्केट ने यहाँ पे एक सपोर्ट लाइन बनाई थी।
पहला हमारा हायर लो बनने की पॉसिबिलिटी इस सपोर्ट लाइन पे हो सकती थी। दूसरा हमारा हायर लो अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे, यहाँ पे जो ये ट्रेंड लाइन पहले से चलती हुई आ रही है, लगभग लगभग आप देखेंगे जनवरी से ही चलती हुई आ रही है, मार्केट हर बार इसी पे ही अपना हायर लो आपको बनाता हुआ दिखाई दे रहा था। तो अगर मार्केट इसका भी ब्रेकडाउन दे के नीचे आता है तो हमारे लिए अगले हायर लो की पॉसिबिलिटीज अगर इस सिचुएशन को मार्केट फॉलो करता है, क्योंकि हर एक सिचुएशन पे इसी ट्रेंड लाइन पे मार्केट अपना हायर लो बनाते हुए आगे बढ़ रहा था, तो हमारे लिए हायर लो की ये पॉसिबिलिटीज हो सकती है। क्या मार्केट सीधे ही यहाँ तक आ जाएगा? अब आपके मन में ये सवाल चल रहा होगा। इस बीच बहुत सारे मार्केट के लिए सपोर्ट भी आएँगे, बाउंस भी आएँगे। आइए अब उन सारी चीजों का डिस्कशन हम यहाँ पे करने की कोशिश करते हैं। एक सिंपल सी चीज, पहली सिचुएशन को समझते हैं। अगर मार्केट इस वाले सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन दे देता है, यानी कि 52,000 से नीचे प्राइस सस्टेन करना शुरू कर देता है, उस सिचुएशन पे आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया यहाँ पे है। कहाँ पे है? 51,000 के अराउंड। इसका डिस्कशन कल वाली वीडियो में भी हुआ था। आज इसका रिवीजन करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आज मैंने आपके साथ ये वाली ट्रेंड लाइन भी डिस्कस की है। भाई कभी आप इस वजह से कंफ्यूज हो जाओ कि मार्केट ने 51,000 का ब्रेकडाउन दे दिया है और अब नेगेटिव साइड पोजीशन बना के बैठ जाते हैं, वो गलती नहीं करनी है क्योंकि हमें इस ट्रेंड लाइन पे भी देखना पड़ेगा मार्केट सपोर्ट लेके बाउंस करेगा या फिर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देगा। हमें उन सारी चीजों को भी यहाँ पे ऑब्जर्व करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई, यहाँ पे क्लियर हो गया ये कंफ्यूजन। अब यहाँ पे जो 51,000 का हमारा डिस्कशन हुआ था, यहाँ पे मैंने क्या कहा था कि जब मार्केट ने एक पॉजिटिव न्यूज के साथ एक गैप अप ओपनिंग दी थी तो इस जोन से मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको एक शार्प सेलिंग मार्केट में देखने को मिली थी, ठीक है। लेकिन जब मार्केट वापस आया और इसका ब्रेकआउट दिया और ये रेजिस्टेंस जोन बनाया तो मार्केट ने इसे एक सपोर्ट एरिया में बदल दिया था। भाई जितनी बार मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, लगभग लगभग उतनी बार मार्केट ने आपको यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ भी दिखाई दिया। यानी कि नीचे आते समय अब हमें दो सपोर्ट जोन का पता चल गया जो कि दोनों 51,000 के पास में ही है। एक तो ये वाली ट्रेंड लाइन है, दूसरा ये वाला प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है। तो वन डे के टाइम फ्रेम पे मेरा आपको लाने का पर्पस ये था कि यहाँ पे आपको एक बेयरिश इंगल्फिंग दिखाई दे रहा है। पिछले दिन की कैंडल को पूरी तरीके से इंगल्फ किया गया है। अगर इसके बाद मार्केट एक मोमेंटम, नेगेटिव मोमेंटम कंटिन्यू करता है तो आपको मार्केट में और भी गिरावट देखने को मिल सकती है और पैटर्न भी आपके लिए एक्टिवेट हो जाएगा। ये मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल पे प्रोवाइड किया हुआ है कि बेयरिश इंगल्फिंग क्या होती है, बुलिश इंगल्फिंग क्या होती है, दोनों से रिलेटेड वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएगी, वहां पे आप जाके आप डिटेल में समझ सकते हैं। फिलहाल मैं आपको लेके चलता हूं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले आज का लॉजिक समझते हैं, आज की ट्रेड के पीछे लॉजिक क्या था। दोस्तों अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक जरूर करना। भाई अगर आपने कल वाली वीडियोस देखी है तो मैं आपको एक बात समझा रहा था कि मार्केट आपको ट्रैप बहुत कर रहा है। भाई कभी गैप अप ओपनिंग दे देगा, नेगेटिव मोमेंटम दिखा देगा, या थोड़ा सा पॉजिटिव जाके आपको ऊपर ट्रैप करके नेगेटिव मोमेंटम दिखा देगा, या कभी गैप डाउन ओपनिंग दे देगा, पॉजिटिव मोमेंटम दिखा देगा, या फिर मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव जाके आपको ट्रैप करके फिर पॉजिटिव मोमेंटम दिखा देगा। इस तरह की सिचुएशन देखने को चल रही है। लेकिन मार्केट ने यहां पे किया कि आपको एक गैप अप ओपनिंग दी, और हमारा सिंपल सा रूल है, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग और बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चारों चीजों से दूर हो जाओ, क्योंकि ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन होती है और चलती ट्रेन में तब घुसा जाता है जब ये ट्रेन प्लेटफॉर्म पे रुकी हुई हो। तो यहां पे जैसे ही मार्केट ने आपको एक गैप अप ओपनिंग दी, हमने देखा पहले ही कैंडल ने ब्रेकडाउन दे दिया कहीं का प्रीवियस डे हाई ब्रेकडाउन। मैंने आपके लिए एक सेटअप भी बताया हुआ है, बहुत सारे जो भी मेरे सेटअप है, स्ट्रेटजीज है, अगर आप सीखना चाहते हैं, फिलहाल मैंने 50% ऑफ करके रखा हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, चाहे आप एंड्रॉयड यूजर हो चाहे आप आईओएस यूजर हो, दोनों के लिए एप्लीकेशन अवेलेबल है। फिलहाल 50% ऑफ चल रहा है, मैं जल्द ही इस ऑफर को खत्म कर दूंगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए इस ऑफर का फायदा उठाइए। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे थे, हमने ऑब्जर्व किया कि मार्केट ने प्रीवियस डे हाई का ब्रेकडाउन दिया, लेकिन हमारे लिए इस एरिया में सपोर्ट जोन है। कौन सा सपोर्ट जोन है? प्रीवियस डे क्लोजिंग का सपोर्ट जोन है, और ये ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट जोन है। और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक पैटर्न का फॉर्मेशन भी हो रहा है। मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न और पैरेलल पैटर्न। अगर आप ध्यान से देखेंगे एक पैटर्न का भी आपको फॉर्मेशन होते हुए दिखाई दे रहा है। तो यहां तक हम स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज का फायदा उठा सकते थे, लेकिन कॉन्फिडेंस कहां आएगा? कॉन्फिडेंस आएगा जब मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे चलेगा। फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया क्या हो जाएगा, 52,400। इसका मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया, फिर आपके लिए 52,162। ये कहां से आए थे? ये हमने फिबोनाची लगाया था, तब हमने इन चीजों को ड्रॉ किया था आपको समझाने के लिए। बात समझ में आई कि नहीं? तो आइए कल की चीजों पे फोकस करते हैं। लॉजिक बहुत ही सिंपल था और एक और अपॉर्चुनिटी आपके लिए बनी है, मैं वो भी आपको समझा दूं कि यहां पे आप देखेंगे ये आपके लिए क्या है, प्रीवियस डे लो है। मार्केट ने इस पे सपोर्ट लेके बाउंस मारा और फिर यहां पे एक पैटर्न बना के मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया और आपको प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया। तो यहां से भी आपको कुछ मोमेंटम मार्केट में मिले हैं।
लेकिन अब ध्यान देने के लिए हमारे लिए ये वाला जोन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा 52,162 और नीचे वाला जोन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा 51,922। आइए इन दोनों जोन को कल के लिए डिटेल में समझते हैं, क्योंकि अगर कल को भी मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिली तो नीचे की चीजें समझना थोड़ा जरूरी हो जाता है। आइए मैं आपके लिए फिबोनाची ड्रॉ करता हूं। जब तक मैं फिबोनाची ड्रॉ करता हूं आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। तो यहाँ पे कुछ लाइनें हमने ड्रॉ करके रखी हुई है, एक लाइन और ड्रॉ कर लेता हूं मैं। ओके, ये वाली लाइन में और ड्रॉ कर लेता हूं, राइट हो गई ये भी ड्रॉ। अब हमने डिस्कशन क्या किया था, हमने डिस्कशन ये किया था कि अगर मार्केट इस वाले पैटर्न का ब्रेकडाउन देता है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया 0.382 हो सकता है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया तो 0.5, इसका भी ब्रेकडाउन दिया तो 0.618 आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकते हैं। लेकिन साथ में हमने ये भी डिस्कशन किया था कि 0.5 और 0.618 वे जोन है जो मार्केट को बाउंस करवा सकते हैं। और अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे ये क्या है आपका 0.5 का है, क्या मार्केट ने यहीं से ही बाउंस करा है? और यहां पे दो रीजन थे, इसी जोन में आपका प्रीवियस डे लो भी था, मार्केट ने यहां पे सपोर्ट लेके आपको बाउंस मारा है। फिर जब मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया है आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया ये भी है। हम नेगेटिव ट्रेंड कब मानेंगे या मार्केट में ट्रेंड चेंज हो चुका है वो हम किस सिचुएशन पे मानेंगे, वो अभी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं, उसे ध्यान से समझिएगा। अभी मार्केट ने क्या किया, वापस से मार्केट 0.5 के आसपास आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि इसी की रेस्पेक्ट कर रहा है। बायर्स चाह रहे हैं कि यहां से ऊपर की तरफ मोमेंटम आए, सेलर्स चाह रहे हैं यहां से नीचे की तरफ मोमेंटम आए। लेकिन हमें घबराना तब है जब 0.618 यानी कि 51,922 से मार्केट नीचे चलना शुरू हो जाता है, क्योंकि अगर 0.618 का ब्रेकडाउन मिल जाता है तो ट्रेंड चेंज होने की पॉसिबिलिटी थोड़ी ज्यादा बढ़ जाती है, यानी कि हमें थोड़ा और कॉन्फिडेंस आ सकता है कि हाँ मार्केट में एक नेगेटिव मोमेंटम की शुरुआत हो सकती है। लेकिन फिर भी आपको प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करना है, आंख बंद करके सिर्फ नेगेटिव साइड पोजीशंस नहीं बनानी है। आइए एक एक चीज को थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप और डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोस्तों इसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपको होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है।
अगर मार्केट यहाँ से आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज क्या है, 52,400। और जो 52,400 है ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, कल भी इसका डिस्कशन किया गया था। अगर आप देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ को हुआ क्या, ट्वेंटी फिफ्थ को मार्केट ने इस पे पहले रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, फिर ब्रेकआउट देके मार्केट ने सपोर्ट की तरह एक्ट किया। ट्वेंटी सिक्स को मार्केट फिर से आया, इसी जोन पे सपोर्ट लेके फिर से बाउंस कर गया। फिर आप देखो ट्वेंटी एट को, ट्वेंटी एट को मार्केट फिर से आया, इसी पे सपोर्ट लेके फिर से बाउंस कर गया। फिर जब इसका ब्रेकडाउन दिया मार्केट ने ट्वेंटी एट को ही, फिर देखो एक बार फिर सपोर्ट लेके बाउंस किया था और ब्रेकडाउन देने के बाद मार्केट आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ भी दिखाई दिया। जब फर्स्ट जुलाई की अगर हम बात करें, मार्केट ने पहले रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट देके वापस आया, रिटेस्ट करने आया, सपोर्ट लेके फिर से बाउंस किया। और आज के दिन भी देखो मार्केट ने जब इसका ब्रेकडाउन दिया, वापस गया, रिटेस्ट करके फिर से मोमेंटम दिखाया। यानी कि जो रेजिस्टेंस जोन था, ब्रेकआउट मिला, उसने सपोर्ट की तरह एक्ट किया, फिर से ब्रेकडाउन मिला, फिर से रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करते हुए दिखाई दे रहा है। तो हम 52,400 को इग्नोर नहीं कर सकते। दूसरी चीज, यहां से आपको शार्प सेलिंग भी देखने को मिली और एक काफी बेहतरीन मोमेंटम भी देखने को मिला है, बहुत ही छोटे स्टॉप लॉस के साथ। कभी-कभी देखो, मैं आपको हमेशा एक बात कहता हूं, अगर आप प्रॉपर स्टॉप लॉस को सपोर्ट को फाइंड आउट करना सीख गए या रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करना सीख गए तो आपको कभी-कभी बहुत अच्छे ट्रेड मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप नोटिस करेंगे रेजिस्टेंस जोन से आपको क्या मिल सकता है भाई, एक छोटा सा स्टॉप लॉस, नेगेटिव साइड एक बड़ा मोमेंटम, जरूरी नहीं हर रोज मिलेगा, लेकिन कभी-कभी मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाऊंगा। जैसे एक तो आज का ही एग्जांपल देख लो, कितनी बेहतरीन कैंडल मिली है, एक टॉप पे जाके बनी है और बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न आपके लिए यहाँ पे बना है। बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस था लेकिन मोमेंटम काफी बेहतरीन। एक और एग्जांपल देखो, यहाँ पे आ जाओ आप, ये देखो कितना बेहतरीन, एक बिल्कुल टॉप पे जाके बनी है, बिल्कुल सेम ही कैंडल बनी है, जैसी कैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिली वैसी कैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिली। और फिर मोमेंटम देखो मार्केट का, कभी-कभी इस तरह के मोमेंटम आपको मिल जाते हैं। सपोर्ट जोन पे मैंने आपको बहुत बार हैमर दिखाया है, इस तरह की अपॉर्चुनिटीज आपके लिए मार्केट में हैमर की सिचुएशन बनती हुई दिखाई दी है। काफी चीजें मैंने आपके साथ डिस्कस की है, समय-समय पे मैं आपको दिखाता रहता हूं। तो हमने अभी क्या डिस्कशन किया कि अगर मार्केट में पॉजिटिव मोमेंटम आता है तो पहला रेजिस्टेंस हमारे लिए कहां हो सकता है, 52,400। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है फिर आप देखेंगे 0.236 यानी कि 52,700 आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है, एक रेजिस्टेंस बनने की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। लेकिन वहीं पे अगर आप नोटिस करेंगे, अगर मार्केट में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है तो उस सिचुएशन पे दो चीजें समझो। पहली चीज, 0.5 की मार्केट रेस्पेक्ट कर रहा है। यहाँ पे पूरा कभी ब्रेकआउट दिया, कभी ब्रेकडाउन दिया, इस तरह की सिचुएशन देखने को मिल रही है। अगर मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे चलना शुरू हो गया तो इसका मतलब 0.5 का मार्केट ब्रेकडाउन दे रहा है, तो आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज क्या है, 0.618। अब मैं आपसे एक सवाल पूछ लेता हूं, इस बीच आपके लिए दो और सपोर्ट है, कौन कौन से दो सपोर्ट है, ध्यान से देखो, 0.5 और 0.618, यानी कि 52,162 और 51,922 के बीच आपके लिए दो और सपोर्ट जोन है। मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओ, इससे पता लगेगा कि आप वीडियोस को ध्यान से देख भी रहे हो कि नहीं देख रहे हो। कर दिया सभी ने कमेंट, वीडियो को पॉज करके आप कमेंट किया करो, जो भी गलत हो या सही हो डजेंट मैटर, आपका जवाब देना जरूरी है, क्योंकि लर्निंग वहीं से शुरू होती है जब आप किसी काम की शुरुआत करते हो। मैं बता दूं कौन कौन से सपोर्ट है। पहला सपोर्ट प्रीवियस डे लो, आपके लिए प्रीवियस डे लो यहीं पे है, और यहीं पे आपका दूसरा सपोर्ट 52,000 का राउंड लेवल, ये आपके लिए दो सपोर्ट है। अब आप खुद ही सोचो कि यहाँ पे प्रीवियस डे लो है, 52,000 का राउंड लेवल है, उसके जस्ट नीचे 0.618 का इंपॉर्टेंट लेवल है, तो क्या नेगेटिव साइड ट्रेड लेना समझदारी होगा या फिर स्कैल्पिंग करना समझदारी होगा? स्कैल्पिंग करना ज्यादा समझदार होगा, क्योंकि 0.618 मार्केट को बाउंस भी करवा सकता है या फिर प्रीवियस डे लो भी मार्केट को बाउंस करवा सकता है। जैसे कि हमने आज देखा, यहाँ पे आपका प्रीवियस डे लो था 0.5 पे बन रहा था, मार्केट ने बाउंस मारा है। तो बेहतर नेगेटिव साइड आपको एग्रेसिव तब होना है जब मार्केट 0.618 यानी कि 51,922 का ब्रेकडाउन देके आपको फॉलोअर कैंडल भी देने की शुरुआत कर दे। क्लियर हो गया यहां तक? अगर मार्केट ने आपको दे दी गैप अप ओपनिंग, उस सिचुएशन पे क्या करेंगे? अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बना तो जो एक रेजिस्टेंस जोन मार्केट ने क्रिएट कर रखा है, हम इस पे फोकस करेंगे। अगर मार्केट ने इस पे ब्रेकआउट देके आपको ऊपर की तरफ मोमेंटम दे दिया तो पहला रेजिस्टेंस क्या होगा, 0.382 यानी कि 52,400, इसका ब्रेकआउट मिला तो आपके लिए 0.236 यानी कि 52,700 के अराउंड पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। लेकिन अगर गैप अप ओपन होके, जैसे मार्केट आज गैप अप ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम दिखा दिया, तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे चलने देना। फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्या रहेगा, 52,000, यहीं पे आपका प्रीवियस डे लो, इसका ब्रेकडाउन देके 0.618 काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लेकिन अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग दे दी तो ध्यान ये रखना कि अगर गैप डाउन ओपनिंग मिल गई, शांति से बैठे रहना, क्योंकि नीचे दो सपोर्ट ये हो गए, एक सपोर्ट ये होगा। छोटे मोटे पॉइंट पकड़ना चाहते हैं वो एक अलग बात है, एग्रेसिव कुछ तब सोचना है जब मार्केट 51,922 का ब्रेकडाउन देके नीचे निकलने लग जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।